Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हमारे देश भारत से संबंधित General Knowledge के सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हूं। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, हमारा देश भारत किस दिन आजाद हुआ था? हमारा देश भारत किस दिन आजाद हुआ था? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। टोटल 50 क्वेश्चन है, 50 में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही होते आपको कमेंट करके बताना है। इस क्वेश्चन का उत्तर है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, नाइनटीन फोर्टी सेवन के दिन हमारा देश भारत आजाद हुआ था। क्वेश्चन नंबर टू, भारत का बंधारण संपूर्ण रूप से किस दिन लागू किया गया था? भारत का बंधारण संपूर्ण रूप से किस दिन लागू किया गया था? इस क्वेश्चन का उत्तर 26 जनवरी 1950 के दिन भारत का बंधारण संपूर्ण रूप से लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत का क्षेत्रफल क्या है? भारत का क्षेत्रफल कितना है? इस क्वेश्चन का उत्तर बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। Thirty two lakh eighty seven thousand two hundred sixty three वर्ग किलोमीटर है भारत का कुल क्षेत्रफल। कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर फोर, हमारे देश भारत की उत्तर दक्षिण की लंबाई कितनी है? भारत की उत्तर दक्षिण की लंबाई कितनी है कश्मीर से कन्याकुमारी तक? इस क्वेश्चन का 3214 किलोमीटर है उत्तर दक्षिण लंबाई। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत की पूर्व से पश्चिम तक लंबाई कितनी है? भारत की पूर्व से पश्चिम तक लंबाई कितनी है? इस क्वेश्चन का 2933 किलोमीटर है भारत की पूर्व से पश्चिम तक लंबाई। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत का उत्तर का दूरतम बिंदु कौन सा है? उत्तरी भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा स्थान है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन का इंदिरा कॉल जो काराकोरम की पहाड़ियों में है, इंदिरा कॉल भारत का उत्तर का सबसे दूरतम बिंदु है। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? सबसे दक्षिणी बिंदु। तो इस क्वेश्चन का उत्तर इंदिरा पॉइंट। तो इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है। क्वेश्चन नंबर एट, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है? भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है? इस क्वेश्चन का उत्तर सिर क्रिक। तो सिर क्रिक भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है।
क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का पूर्व का सबसे दूर बिंदु, पूर्व, सबसे पूर्वतम बिंदु कौन सा है नॉर्थ ईस्ट में? तो इस क्वेश्चन का उत्तर किबूती। तो किबूती भारत का पूर्व का सबसे पूर्वी बिंदु है। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है? भारत में वर्तमान में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का उत्तर अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश है भारत में वर्तमान में। जैसे कि पहले उनतीस राज्य थे तो लास्ट ईयर जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया, तो अट्ठाईस राज्य रहे अब और आठ केंद्र शासित प्रदेश है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, वर्तमान में भारत में कितने जिले हैं? वर्तमान में भारत में कुल कितने जिले हैं? तो इस क्वेश्चन का सात सौ उनचालीस, सेवन हंड्रेड थर्टी नाइन जिले हैं वर्तमान में भारत में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, राष्ट्रीय पक्षी मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो हमारा राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो मोर है। तो इसका वैज्ञानिक नाम क्या है आपको पता होना चाहिए। अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का उत्तर पाओ क्रिस्टेट्स। तो पाओ क्रिस्टेट्स हमारे भारतीय मोर, इसको भारतीय मोर है हमारा राष्ट्रीय पक्षी, उसको भारतीय मोर कहते हैं। इसको इंग्लिश में वैज्ञानिक इसका साइंटिफिक नेम पाओ क्रिस्टेट्स है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का उत्तर है कमल। कमल भारत का राष्ट्रीय पुष्प है। तो इसका साइंटिफिक नेम, वैज्ञानिक नाम नेलम्बो न्यूसीपेरा गार्टन। नेलम्बो न्यूसीपेरा गार्टन हमारे राष्ट्रीय पुष्प कमल का वैज्ञानिक नाम है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? यहाँ पे राष्ट्रीय गीत है। तो इस क्वेश्चन का वंदे मातरम। तो वंदे मातरम हमारा देश का, भारत का राष्ट्रीय गीत है। वंदे मातरम के रच, रचनाकार कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी, चट्टोपाध्याय भी कहते हैं। राष्ट्रीय गान कौन सा है? तो जन गण मन, तो रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित जन गण मन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय वाक्य है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, भारत की राजभाषा क्या है? भारत की राजभाषा कौन सी है? इस क्वेश्चन देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली हिंदी, देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली हिंदी भारत की रा, राजभाषा है, राष्ट्रभाषा है। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर कौन सा है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का शक संवत, तो शक संवत भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर है। क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत के राष्ट्रीय फल आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? साइंटिफिक नेम क्या है? भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? तो आम है। तो आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन मैग्नीफेरा, मैग्नीफेरा इंडिका, मैग्नीफेरा इंडिका आम का वैज्ञानिक नाम है हमारा राष्ट्रीय फल आम का।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारत के राष्ट्रीय पशु बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है? भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो बाघ है, तो बंगाल टाइगर। तो इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? इस question Panthera tigris linnaeus, Panthera tigris linnaeus. Question number twenty, Bharat का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? भारत का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का उत्तर राष्ट्रपति भारत का संवैधानिक प्रधान होता है। क्वेश्चन नंबर 21, भारत के लगातार दो बार राष्ट्रपति राष्ट्रपति पद पर रहने वाले प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? भारत के लगातार दो बार राष्ट्रपति पद पर रहने वाले प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? और सबसे लंबा कार्यकाल किसका है राष्ट्रपति के रूप में भारत के? तो इस क्वेश्चन का उत्तर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लगातार दो बार राष्ट्रपति के पद पर रहे थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, दो बार उपराष्ट्रपति और एक बार राष्ट्रपति बनने वाले का नाम क्या है? दो बार उपराष्ट्रपति पहले, पहले बने थे, बाद में एक बार राष्ट्रपति बने थे, ऐसे व्यक्ति कौन थे? इनका नाम आपको कमेंट करके बताना अगर आपको पता हो तो। इस क्वेश्चन का doctor S Radhakrishnan, doctor Sarvepalli Radhakrishnan दो बार उपराष्ट्रपति और एक बार राष्ट्रपति बने थे। क्वेश्चन नंबर 23, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम क्या है? भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? इस क्वेश्चन का तो प्रतिभा देवी सी पाटिल। तो प्रतिभा देवी सी पाटिल भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी। क्वेश्चन नंबर 24, भारत का प्रथम नागरिक किसे कहा जाता है? भारत का प्रथम नागरिक किसे कहा जाता है? इस क्वेश्चन का उत्तर राष्ट्रपति को। तो राष्ट्रपति को भारत का प्रथम नागरिक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 20, भारत, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से? भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का उत्तर भरत चक्रवर्ती। तो भरत चक्रवर्ती से संबंधित है भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध, जो भरत जो शकुंतला और दुष्यंत का पुत्र था, Mahabharat में वर्णन आता है। क्वेश्चन नंबर 26, भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का उत्तर मुंबई को गेटवे ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, भारत का सबसे बड़ा शहर है। क्वेश्चन नंबर 27, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? इस क्वेश्चन का उत्तर गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी है। क्वेश्चन नंबर 28, भारत का सबसे, भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का ब्रह्मपुत्र नदी भारत की सबसे चौड़ी नदी है। क्वेश्चन नंबर 29, भारत के प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बने थे? भारत के प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बने थे? इस क्वेश्चन का उत्तर इंदिरा गांधी बने थे, भारत के प्रथम महिला प्रधानमंत्री बने थे, तो तीसरे प्रधानमंत्री बने थे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी, भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला कौन सा है? भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला कौन सा है? इस क्वेश्चन का उत्तर कच्छ, गुजरात में है। कच्छ क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा जिला है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का उत्तर है राजस्थान। भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है और पॉपुलेशन में, जनसंख्या में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? कृपया कमेंट करके बताएं अगर आपको बताओ। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, भारत के किस राज्य को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है? भारत के किस राज्य को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है? अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमा पता है तो आप कमेंट कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का उत्तर पंजाब। भारत के पंजाब राज्य को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, भारत के राष्ट्रपिता गांधी जी के जन्म दिवस को किस रूप में मनाया जाता है? भारत के राष्ट्रपिता गांधी जी के जन्म दिवस को किस रूप में मनाया जाता है? इस क्वेश्चन होते अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है भारत के राष्ट्रपिता गांधी जी के जन्म दिवस को। क्वेश्चन नंबर थर्टी, भारत के कौन से शहर को ईश्वर का निवास स्थान कहा जाता है? भारत के कौन से शहर को ईश्वर का निवास स्थान कहा जाता है? इस क्वेश्चन में प्रयागराज। भारत के प्रयागराज शहर को ईश्वर का निवास स्थान कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, नवाबों का शहर किसे कहा जाता है? भारत के किस शहर को नवाबों का शहर कहा जाता है? इस क्वेश्चन का उत्तर लखनऊ शहर को। भारत के लखनऊ शहर को नवाबों का शहर भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारत के राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रीय ध्वज के अभिकल्प कौन है? भारत के राष्ट्रीय ध्वज को किसने डिजाइन किया था? इस क्वेश्चन का उत्तर पिंगली वेंकैया। तो पिंगली वेंकैया ने भारत के राष्ट्रध्वज को अभिकल्प डिजाइन किया था। और सबसे पहले भारत का राष्ट्रध्वज 1906 में भगिनी निवेदिता, भगिनी निवेदिता जो स्वामी विवेकानंद की शिष्य थी, तो उन्होंने बनाया था। उसके बाद एक राष्ट्रध्वज भारत का मैडम भिकाजी कामा ने भी बनाया था। और जैसे कि एनी बेसेंट ने भी भारत का राष्ट्रध्वज एक बनाया था। पर जो वर्तमान रूप है वो पिंगली वेंकैया ने डिजाइन किया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, राष्ट्रीय गान वंदे मातरम के रचनाकार कौन है? तो इस क्वेश्चन का रविंद्रनाथ टैगोर राष्ट्रीय गान जन गण मन के रचनाकार है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार कौन सा है? भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार कौन सा है? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का भारत रत्न भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भारत का राष्ट्रीय जलचर क्या है? भारत का राष्ट्रीय जलचर क्या है? तो इस क्वेश्चन का डॉल्फिन, डॉल्फिन फिश भारत का राष्ट्रीय जलचर है जो गंगा नदी में पाई जाती है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारत के राष्ट्रीय दिवस कौन कौन से? भारत के राष्ट्रीय दिवस कौन कौन से? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त, गांधी जयंती दो अक्टूबर को मनाया जाता है और गणतंत्र दिवस भारत के राष्ट्रीय दिवस है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत हिंदी भारत की राजभाषा है? भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत हिंदी भारत की राजभाषा है? इस क्वेश्चन का होता है अनुच्छेद 343 के तहत। क्वेश्चन नंबर 42, भारत की राष्ट्रीय शपथ के रचनाकार कौन है? भारत की राष्ट्रीय शपथ के रचनाकार कौन है? इस क्वेश्चन का उत्तर प्रतिज्ञा को असल रूप से सन उन्नीस सौ बैसठ में और लेखक प्रिय प्रियदी मर्मी वेंकट सुब्बाराव द्वारा तेलुगु भाषा में रचा गया था। तो भारत जो राष्ट्रीय शपथ है उसके लेखक कौन है? तो ओरिजिनल मुख्य रूप से पियदी मर्री वेंकट सुब्बाराव द्वारा तेलुगु भाषा में रचा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो इस क्वेश्चन का अशोक स्तंभ, जो सारनाथ का स्तंभ है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारत के राष्ट्रीय पशु के रूप में बाघ या royal tiger, royal Bengal Bengal tiger को कब घोषित किया गया था? भारत के राष्ट्रीय पशु के रूप में बंगा बाघ या रॉयल बंगाल टाइगर को कब घोषित किया गया था? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर, तो अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर में भारत के राष्ट्रीय पशु के रूप में बाघ को घोषित किया गया था, रॉयल बंगाल टाइगर को। क्वेश्चन नंबर 45, राष्ट्रीय युवा दिवस किसके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस किसके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का तो स्वामी विवेकानंद, तो स्वामी विवेकानंद जिस जिन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, तो स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय युवा दिवस हर हर साल कब मनाया जाता है? बारह जनवरी को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 46, प्रधानमंत्री के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल किसका रहा है? अभी तक प्रधानमंत्री के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल किसका रहा है? तो कौन प्रधानमंत्री अभी तक सबसे लंबे कार्यकाल तक रहे हैं? तो इस क्वेश्चन का उत्तर पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल इनका रहा है। क्वेश्चन नंबर 40, भारत के अभी तक सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन रहे हैं? भारत के अभी तक सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन रहे हैं? इस क्वेश्चन के अंदर राजीव गांधी भारत के अभी तक सबसे युवा प्रधानमंत्री, सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री रहे हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, भारत के प्रथम निर्दलीय राष्ट्रपति कौन थे? भारत के प्रथम निर्दलीय मतलब किसी भी राजनीतिक पार्टी के पार्टी से ना हो, राजनीतिक दल से ना हो, ऐसे प्रथम राष्ट्रपति कौन रहे थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इस क्वेश्चन का उत्तर है वराहगिरी वेंकटगिरी। तो वराहगिरी वेंकटगिरी भारत के प्रथम निर्दलीय राष्ट्रपति रहे थे। और जैसे कि एपीजे अब्दुल कलाम भी भारत के निर्दलीय राष्ट्रपति रह चुके हैं, इंडिपेंडेंट। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कौन से क्रम के प्रधानमंत्री है? प्रधानमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, तो कौन से क्रम के प्रधानमंत्री है? इस क्वेश्चन का पंद्रहवें क्रम के प्रधानमंत्री बने हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, मरणोपरांत मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो इस क्वेश्चन का उत्तर है लाल बहादुर शास्त्री। तो मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम प्रधानमंत्री थे। और भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण थे। जैसे और भारत रत्न से सम्मानित प्रथम महिला कौन थी? तो इंदिरा गांधी थी। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है और हम भारत के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा भारत भारत देश के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन के वीडियो, आगे के वीडियो बैक टू बैक पचास पचास क्वेश्चन के वीडियो की सीरीज स्टार्ट किया है। हम पूरा प्रयास करेंगे 500 क्वेश्चन तक ये वीडियो कवर करने की। 500 की सीरीज 500 पूरे हो जाएंगे तो बाद में रिवीजन के तौर पर सारे वीडियोस के एक वीडियो में डाल के एक घंटे के अंदर 500 क्वेश्चन का मैं वीडियो डालूंगा, तो आप रिवीजन कर कर सकते हो। ये फास्ट फास्ट वीडियो रहेगा, तो उसमें 500 क्वेश्चन का एक, एक साथ में वीडियो डालूंगा ताकि भारत के बारे में पूरा सर्वग्राही Knowledge आपका हो सके। हम पूरा प्रयास करेंगे हज़ार क्वेश्चन तक कवर करने की, क्योंकि जो भी टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं उसका डिटेल में पूरा टॉपिक कवर करने की हम प्रयास करते हैं। तो ऐसे ही हमने एक Mahabharat के बारे में भी वीडियो डाला है, जो हज़ार क्वेश्चन का वीडियो है, उसमें पूरा Mahabharat के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने कवर किए थे। Ramayan के बारे में भी हज़ार क्वेश्चन की वीडियो डाला है। वैसे ही हमने कुछ राज्य के बारे में भी बड़े बड़ी सीरीज के झारखंड के बारे में, उत्तर प्रदेश के बारे में 500 500 के वीडियो डाले हैं, वो भी आप अगर आप अपने राज्य से वो देख सकते हो। राजस्थान के बारे में भी फाइव हंड्रेड से भी ज़्यादा क्वेश्चन के वीडियो डाले हैं और छत्तीसगढ़ के बारे में भी फाइव हंड्रेड से भी ज़्यादा क्वेश्चन की वीडियो हमने डाल दी है ऑलरेडी। पूरा प्रयास करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा आपको GK प्रोवाइड करने की। आप जिस राज्य से उस राज्य का भी हम हिंदी, सभी हिंदी भाषा के राज्य के वीडियो के वीडियो हम डाल सकते हैं। हम पूरा प्रयास करें सभी हिंदी भाषा, जो भी राज्य में हिंदी समझते हैं उनके रिलेटेड पूरे सभी वीडियो हम प्रोवाइड करते रहेंगे। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।